दोस्तों नमस्कार। आपका आधार कार्ड और PAN CARD आपस में लिंक है या नहीं है, ये जानने के लिए आप या तो गवर्नमेंट के किसी अधिकारी से बात करते हैं या ऑफिस के चक्कर काटते हैं या सीएससी यानी लोक मित्र केंद्रों में जाकर के पता करते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। आप अपने घर में अपने लैपटॉप या कंप्यूटर से भी इस बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आपको क्या करना है दोस्तों, आपने अपने कंप्यूटर को स्टार्ट करके गूगल डॉट कॉम को ओपन किया और यहाँ आपने लिख देना है इनकम टैक्स। जो इनकम टैक्स की ऑफिशियल साइट है उसको आपने ओपन करना है। अगर आप साइट के बारे में नहीं जानते तो गूगल में इनकम टैक्स लिखा, उसके बाद आपने इनके home page income tax department पे क्लिक कर दिया। ये आपका इनकम टैक्स का होम पेज है। यहाँ पर दोस्तों दूसरा लिंक आता है लिंक आधार स्टेटस। आप जान पाएंगे कि आपका आधार आपके PAN CARD के साथ लिंक्ड है या नहीं, तो इसके लिए आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शंस आती हैं, एंटर द फॉलोइंग डिटेल्स। पहले आपको पैन नंबर डालना है, फिर आधार नंबर डालना है। दोनों आप अपने सामने रख लें। और यहाँ पर मैं पैन नंबर डाल रहा हूँ। पैन नंबर आपका कैपिटल में रहता है, जिस जैसा भी लिखा होगा पैन नंबर पे उसको आप एंटर कर दें। नीचे आपने आधार नंबर एंटर कर देना है और उसके बाद आपने यहाँ बने इस button view link Aadhaar status पे क्लिक कर देना है। के सामने मैसेज आएगा your पैन नंबर, और आगे पैन नंबर के बारे में स्टार्टिंग दो अंक होंगे और लास्ट के दो अंक होंगे। Is already link to given Aadhaar, और आधार के दो अंक और लास्ट के दो अंक। अगर ये लिंक नहीं होगा तो यहाँ पर मैसेज आएगा is not link. उसके बाद आप लिंक कर सकते हैं। दोस्तों ये जानकारी आपको घर बैठे दो क्लिक से मिल सकती है। बस आप इस वीडियो को ध्यान से देखें और इसी तरह से फॉलो करें। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो please like, subscribe and share the channel.